तो क्या Bayley की Wrestlemania के अंदर हमें एक स्पेशल एंट्रेंस दिखाई दे सकती है? वेल, अभी फ़िलहाल Bayley जो है smackdown के बाद कुछ टाइम में Twitter के ऊपर एक वीडियो पोस्ट करती है सिंगर की एंड पैरामोर मोर इनका नेम है। एंड फ़िलहाल जो है यहाँ पर ये जो है Bayley के सॉन्ग की बात करती है कि शायद हमें जो है Bayley का मे भी जो है एक सॉन्ग या फिर एक स्पेशल एंट्रेंस प्ले होता हुआ दिखाई दे सकता है Wrestlemania 40 के अंदर। तो ये फ़िलहाल कुछ चीज़ें हैं एंड देखते हैं क्या वो स्पेशल अपीयरेंस करती है Wrestlemania में Bayley के इस जो है एंट्रेंस के लिए, या फिर क्या वहाँ पर कोई परफॉर्मेंस वगैरह होती है। देखते हैं क्या चीज़ होती है, लेकिन ये फ़िलहाल कुछ बातें जो कि Bayley ने अपने Twitter वगैरह पर शेयर करी है। एंड अभी फ़िलहाल जो Bayley की एंड ये उसका एक फ्यूड है, ये काफ़ी कमाल की फ्यूड है, इसको मेन इवेंट भी होना चाहिए नाइट वन का, लेकिन वेल Roman reigns वाला मैच नाइट वन को मेन इवेंट करेगा, लेकिन इसको बिल्ड काफ़ी अच्छा WWE को करना चाहिए। थोड़ा सा जो है WWE इस पर थोड़ा ध्यान कम दे रही है, लेकिन WWE को इस मैच को भी अच्छा बुक करना चाहिए। एंड ओवरऑल अभी भी काफ़ी अच्छा ये मैच हो रहा है। बाकी बात करते हैं हम लोग कजुचिरा Okada के बारे में। तो Okada का AEW के साथ फिर एक बार डील वगैरह डन हो चुकी है, उन्होंने रिटर्न किया वहाँ पर अपना, लेकिन वो WWE में भी आ सकते थे, WWE भी इंटरेस्टेड थी एंड इवन WWE उनको Wrestlemania के अंदर भी लाने का सोच रही थी, यानी कि वो उससे पहले WWE में साइन होते तो आइडिया भी थे WWE के पास कि उनको Wrestlemania के अंदर भी लाया जाए, Wrestlemania के अंदर भी वो हमें प्रेजेंट होते हुए दिखाई देते। तो ये फ़िलहाल कुछ चीज़ें, लेकिन अनफॉर्चुनेटली ऐसी कोई चीज़ हुई नहीं। AEW के साथ सारी डील वगैरह फाइनलाइज हो गई एंड फिर जाकर Okada AEW के अंदर चले गए। एंड Okada का ये डील भी काफ़ी बड़ा उनको अमाउंट मिला है, चार साढ़े चार मिलियन डॉलर की पर ईयर की उनको डील ऑफर है। एंड डेफिनेटली इतने WWE सुपरस्टार्स को जो है ज़्यादा सैलरी मिलती है, टॉप रेसलर्स को इतनी सैलरी Okada को मिल रही है एंड इसीलिए लग रहा है वो AEW में है, लेकिन अमाउंट उनको काफ़ी तगड़ा मिला है AEW की ओर से। वेल बात करते हैं हम लोग Andrade की, तो Andrade क्या हमें जजमेंट डे को ज्वाइन करते हुए दिखाई दे सकते हैं? वेल अभी क्या होता है, जो यूएसए नेटवर्क है वो इस चीज़ को पूछता है या फिर इस चीज़ के बारे में वो Twitter पर जो ट्वीट डालते हैं एंड कहते हैं कि क्या Andrade next member होंगे जो कि ज्वाइन होंगे जजमेंट डे को। वेल अब फ़िलहाल इसका कोई ज़्यादा सेंस बनता नहीं क्योंकि ऑलरेडी जजमेंट डे अब जो है ऑलरेडी बहुत बड़ी टीम हो चुकी है एंड अब मे बी इनका ब्रेकअप भी हो सकता है। फिन बैलर, डेमियन प्रीस्ट के पास मनी इन the bank भी है, तो देखते हैं, लेकिन पता नहीं WWE अगर ऐड करवाएगी तो लगता नहीं ज़्यादा कोई चांस है कि Andrade का कि वो ऐड हो सकते हैं। लेकिन मैं रिटर्न के बाद सिर्फ उन्होंने एक मैच ही कम्प्लीट किया है एंड उनके भी WWE के ऊपर उनके Plans के ऊपर ध्यान देना पड़ेगा। Let's see क्या होता है उनके बारे में। बात करते हैं हम लोग Cody Rhodes की, तो आज Cody Rhodes ने थप्पड़ लगा दिया, अपना बदला पूरा कर लिया।
एंड इसके बाद अपने अमेरिकन नाइटमेयर Cody Rhodes का रिएक्शन भी निकल कर सामने आ चुका है। Cody Rhodes Twitter पर वही अपनी थप्पड़ लगाने वाले इमोजी को पोस्ट करते हैं, फ़ोटो को पोस्ट करते हैं एंड वो एक सिंपली डॉट देते हैं एंड लिखते हैं WWE को टैग करते हैं। तो बस ये फिलहाल कुछ नॉर्मल सा रिएक्शन है। एंड WWE ने we want Cody की भी मर्चेंडाइज लगाई है ऑन सेल पर एंड ये Cody Rhodes की न्यू मर्चेंडाइज भी आ चुकी है एंड डेफिनेटली ये एक दो दिन में WWE के टॉप की मर्चेंडाइज सेलर बन जाएगी। तो ये फिलहाल कुछ Cody Rhodes के बारे में चीज़ें हैं। Let's see Wrestlemania के अंदर क्या कमाल करते हैं Cody Rhodes. बात करते हैं हम लोग Tiffany satton के बारे में। तो Tiffany satton ने आज अपना एक जो है मैच रेसल किया एंड उन्होंने आज जो मिचन को smackdown के अंदर हरा दिया। लेकिन क्या उनकी नज़र है वुमेन्स चैंपियनशिप के ऊपर? क्या वो जाना चाहती है इयो स्काई की WWE वुमेन्स चैंपियनशिप की तरफ? तो देखो क्या होता है, WWE इससे पहले अपने सोशल मीडिया के ऊपर ये फ़ोटो और वीडियो डालती है जहाँ पर Tiffany satton जो है इयो स्काई की फ़ोटोज़ देख रही होती है एंड यहाँ पर वो वीडियो लेने वाली बंदी पूछती तुम क्या कर रही हो? तो Tiffany satton सिर्फ इसका जवाब देती कि मैं सिर्फ टेक्सटिंग कर रही हूँ, यानी मैं सिर्फ जो है टेक्सटिंग वगैरह कर रही हूँ। तो क्या इससे कोई ये टीज़ है कि क्या जो है इयो स्काई के पीछे वो जाना चाहती है, या फिर क्या Tiffany satton जो है वुमेन्स चैंपियनशिप के लिए जाना चाहती है, या फिर क्या उनकी टाइटल के ऊपर नज़र है, या फिर क्या Tiffany satton जो है डैमेज कंट्रोल की हेल्प करेगी। वेल इससे काफ़ी कुछ आइडिया भी लगाया जा सकता है, लेकिन देखते हैं क्या चीज़ें होती है, लेकिन इसका भी कुछ ना कुछ डेफिनेटली मीनिंग हो सकता है। बाकी देखते हैं क्या Tiffany satton हमें जो है वुमेन्स चैंपियनशिप के लिए जाते हुए दिखाई देती है या फिर क्या और प्लान है, लेकिन ये फ़िलहाल कुछ बातें हैं एंड ये फ़िलहाल कुछ चीज़ें थी जो कि WWE भी शेयर करती है। Let's see क्या होता है Tiffany satton का फ्यूचर। खैर बात करते हैं हम लोग हमारे नेक्स्ट एंड फाइनल स्टोरी के बारे में जो कि जुड़ी है Wrestlemania 40 के बारे में। तो Wrestlemania 40 के बेटिंग ऑड्स भी देख लेते हैं क्या कहती है बेटिंग ऑड्स, कौन जीत रहा है मैचेस के अंदर। तो वुमेन्स चैंपियनशिप के लिए मैच होगा Bayley versus Iyo Sky and अभी इस मैच के अंदर जो Bayley है वो काफ़ी अच्छे तरीके से फेवरेट है एंड इयो स्काई है underdog. WWE women's world championship के लिए भी मैच होगा जहां पर रिया रिप्ली फेस करेगी बैकी लिंच को। इस वाले मैच के अंदर रिया रिप्ली फेवरेट है एंड बैकी लिंच है अंडरडॉग। वर्ल्ड हेवीवेट चैंपियनशिप का मैच भी होगा शो के ऊपर Seth Rollins and Drew McIntyre के बीच एंड इस वाले मैच के अंदर अपने ड्रू मैकेंटायर फेवरेट हैं एंड Seth Rollins है अंडरडॉग इस वाले मैच में। And Roman Reigns and Cody Rhodes का अनडिस्प्यूटेड WWE यूनिवर्सल चैंपियनशिप का मैच, इसके अंदर Cody Rhodes minus seven fifty के ऑड्स के साथ फेवरेट है एंड Roman reigns प्लस चार सौ पचास ऑड्स के साथ अंडरडॉग है, यानी according to betting odds Cody Rhodes जो है न्यू चैंपियन बनेंगे। बाकी Roman Reigns Rock एंड ये जो टैग टीम मैच है इसके अब तक फिलहाल ऑड्स आए नहीं हैं। बाकी एक और कमाल की चीज़ है कि इस साल Wrestlemania के अंदर Roman reigns अपना आठवां मेन इवेंट करने जा रहे हैं एंड वो जो हल्क होगन के इस वाले मोस्ट Wrestlemania के और मेन इवेंट के रिकॉर्ड को जो है टाई करने जा रहे हैं। ऑल्सो Seth Rollins को भी उनका पहला ऑफिशियली Wrestlemania का मेन इवेंट इस साल मिलने वाला है एंड Cody Rhodes भी जो है दोनों नाइट्स को Roman reigns के साथ ऑफिशियली मेन इवेंट करने जा रहे हैं एंड रॉक भी अपना six and fourth most ever जो है मेन इवेंट भी जो है प्ले करने वाले हैं Wrestlemania के अंदर। तो ये फ़िलहाल कुछ कमाल का स्टार्ट है। बाकी फ़िलहाल आज की वाली वीडियो बस इतनी सी थी एंड मैं मिलता हूँ नेक्स्ट वीडियो के अंदर।